तो टोड़े इन दिस वीडियो लेक्ट्टर वे इस चैप्टर नुबर वन रिप्रोड़क्शन इन लॉवर एंड हायर प्लाइट तो जैसे कि मने लास्ट वीडियो में आपसे पूछा था कि कौन सा चप्टर शुरू करना है तो आप सब लोगों के कमेंट्स आए बहुत सार करना है तो इसलिए हम लोग पहला चप्टर ही जो है वाज शुरू करने वाने इसका अधाम आपको पता ही है तो मेरी आदिश यह है कि सबसे पहले में टाइटल को जो है एक्स्प्लें करता हूं ताकि अंदाज अलग जाए कि इस चैप्टर में कौन कौन से चीज़ें हमें देखना है तो चैप्टर के अंदर कुछ एहम वर्ड्स हैं जिसके मीनिंग आपको पता होना जरूरी है जिसके चलते आपको यंदाज अलग सकता है चैप्टर में कौन कौन से चीज़ें हमने देखनी है तो नेम इटसर्फ इंडिकेट द मीनिंग नाम ही उसका मतलब बता है इसमें दू-तिन फाद जो है वो इपॉर्टन है वह है रिप्रोडाक्शन दूसरा है लोर हायर और प्लांस तो सबसे पहले हम देखेंगे रिप्रोडाक्शन किसे कहा जाता है आपको तो पता है लोर यानिके नितलिजर देखे और हायर यानिके तो हायर मतलब अच्छे उपर दर्जे के प्लांस यानिके प्लांस तो प्लांस के अंदर नबतात के अंदर किस तरीफे से अमले तौलीद यानिके रिप्रोडाक्शन का अमल जो होता है यही हमको इस चप्टर के अंदर देखना है तो थोड़ा सा एक हम रिव्यू ले ले लेते हैं कि इस चप्टर क्या होता है वो भी हम देखेंगे उसके बाद असीक्जियर रिप्रोडक्शन को हम डीटियल में देखेंगे कौन वो इस टाइप्स हैं असे ज्यूर रिप्रोड़क्शन के उसके एक्जैम्पल पर द्यान दीजिए नीट वाले बच्चे इस्पेशली यह एक्जैम्स के हम वाते भी हिए उसके बाद हम बरेंगे में मादें में इस टाइकर के निजिग्यूर रिप्रोड़क्शन के उसके अंदर हम सबसह परढ़े क्ष приложे क्या होती है उसके बाद प्रतिलाइशेशन क्या होता है जाइबोड तर इस तरीक एसे बनते हिं में तोध कि थभर जो है वो किस तरीके से होता है उसके बाद seed formation, fruit formation यह सारा process जो है वो हमें यहाँ पे देखना है तो यह बड़ा ही interesting सा चाप्टर है जिसे one by one, step by step हम लोग धीरे धीरे इसको समझने की कोशिश करेंगे तो अगे शुरू करते हैं reproduction in lower and higher plants तो इस चाप्टर में सबसे पहले जो ह हम समझ ले word by word. So the definition of reproduction states that the process in living organism to produce a young one like parents of same species is called as reproduction याने के इसका मतलब ऐसा process ऐसा अमल जिसके तहर जानदार अपने जैसे ही दूसरे जानदार को पैदा करते हैं उस process को कहा जाता है reproduction याने के जानदारों का अपने जैसे ही दूसरे जानदार को पैदा करने का अमल अब यहां पे definition पे थोड़ा सा हम emphasis करेंगे definition पे थोड़ा सा हम और ज़दा समझने की कोशिश करेंगे कि यह definition आखिक कह कह रही है तो देखिए कोई भी living organism जो होता है यानि के जानदार चीज जो होती है उसकी बहुत सारे खुससियात होते हैं बहुत सारे कुरिकीद होते हैं या आपने और रही 11 के अंदर देखा हुआ है कि living organisms के अंदर बहुत सारे biological process जो होते हैं जैसे कि respiration है, growth है, circulation है, reproduction भी इसमें से एक है बट दूसरे जो है वो कुछ अलग है और reproduction जो है वो बहुत ही एहम चीज, बहुत ही एहम एक process, बहुत ही एहम एक अमल जो है जानदारों के अंदर होता है जिसके तहद वो अपने वजूद को बरकरार रखते हैं, वो अपने continuity को बरकरार रखते हैं, दूसरे process अगर है, for example, respiration है या circulation है घानदार के अंदर नहीं होते हैं, वो जानदार के अंदर खतम होता है जायर से बास है अगर आफ किसी को respiration से रोख दे , या किसी के अंदर circulation रोख दे तो जायर से बास है वो जिन्दा नहीं रहेगा तो क्या ये चीज रिप्रोडक्शन के साथ भी होती है कि अगर किसी जान नाहर पे रिप्रोडक्शन ना हो तो क्या हो मर जाएगा ने अगर कोई रिप्रोडक्शन नहीं करता है तो वो मरेगा ने वो खत्म नहीं होगा वो रहेगा मगर उससे जो continue की आगे बर रही है उससे जो उसकी नसल आगे बर रही है वो नसल उससे आगे नहीं बढ़ेगी तो एक बात आप यहां पर वाज़े तो पर समझ लीजिए कि यह जानदारों के लिए obligatory नहीं है कि यह करनास पड़ेगा नहीं तो फिर खतम हो जागे मल जागे ऐसे नहीं है अगर यह नहीं होता है रिप्रड़क्शन अगर नहीं होता है तो उसकी जो वजूद जो है वो खतम हो जाएगा अगर कोई जानदार है वो रिप्रड़क्शन कर रहा है यह आपका reproduction जो है वो नहायत जरूरी है, बहुत ज्यादा important है अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे कि भी reproduction असल में बता क्या रहा है, reproduction के actual meaning क्या है यानि कि for example, अगर कोई जानदार है, अगर ये एक जानदार है, तो ये एक जानदार से दूसरा जानदार जो है वो तयार हो रहा है इसी को हम क्या कह रहे है, reproduction कह रहे है, बहुत important process है, leaving organisms के अंदर तो ये हो गई, definition, right, definition, फिर से एक बार समझ लो क्योंकि definition बहुत जाद़ important होती है, किसी की भी हो, वो आपको word by word वैसे ही लिखने होती है, नहीं तो आपके number कर सकते है तो definition यहाँ पर क्या बता रहे है, the process in living organism to produce a young one like parents of same species, अपने जैसे ही दूसरे जानदार को पैदा करने का process, reproduction कहलाता है चलिए ठीक, clear, अब इसके बाद जो है, वो आजाई है इसके type के उपर, basically reproduction के दो type है, एक होता है, और sexual reproduction और दूसरा होता है, sexual reproduction अब यह दोनों को भी हम देखेंगे, और साथ यह साथ, यह दोनों का comparison करेंगे, यह दोनों का जो है, वो मवाजना करेंगे, कि दोनों में basic difference क्या है शायद question ऐसा भी आ सकता है, कि differentiate between a sexual and sexual reproduction, या write a note on a sexual reproduction, या write a note on a sexual reproduction, या write a note on sexual reproduction तो यहां पर हम comparative study करेंगे कि और सेक्जियोर रिप्रड़क्शन क्या है और दोनों के अंदर difference क्या होता है ठीक है चले तो और सेक्जियोर रिप्रड़क्शन के अंदर कुछ के अंदर involved होता है वहीं पर in security production two parents are involved यहां पर दो parents जो है वो involved होते हैं यह बड़ा एक basic सा difference है दोनों के बीच में a security production एक parent security production दो parent male and female यह दोनों के combination जो है वो दूसरा जानदार जब तयार होगा तो उसे कहा जाएगा security production के वो जानदार तयार हो गया अब यहां पर सिर्फ एक ही जानदार होता है और वो एक ही जानदार दूसरा जानदार तयार करता है उससे process को हम कहेंगे a security reproduction दूसरा point जो है वो है no production of gamets और यहीं पर security production में आप देखेंगे production of gamets यानिके a security production में कोई gamets तयार नहीं होगे बलकि आपके security production के अंदर gamets तयार होंगे male gamet और female gamet अब अगर human mean की बात करें तो male के अंदर जैसे sponge तयार होते है female के अंदर जैसे oven तयार होते है और वो दोनों की combination के बाद जाइगूर बनता है फिर embryo बनता है इस तरह का से process जो है वो आगे चलती है बट वहां पे कोई gamet जो है वो तयार नहीं होगा अब आजाएगे तीसरे पॉइंट फ़र्ड पॉइंट के अंदर मियोसिस भी होता है माइट वियोटासिस भी होता है ठीक है और आपको पता हिए के सेल डीवीजन की दो टाइब है मायोंोर्सिस और मीउसिस। कांफी तक्सीत दो कसिम की होती है मीउसिस और मायो्सिस doesrd already products अग our security production मेंं स्रफ और सिर्फ मायट्रासिस होगा वहीं पर six or two production में पहले मिली और उसके एक जैसे होते हैं उनमें ज्यादतर कोई डिफरेंस नहीं प्रिफरेंस नहीं है नजर नहीं आता है बट जब हाँ बात करते हैं century reproduction की तो offsprings यहां पे दोनों के भी खुसुसियात जो है वो मौजूद होंगे male के भी female के भी father के भी mother के भी दोनों भी combination का मिला विलासर जो है उस century reproduction के offsprings के अंदर आपके देखने को मिलेगा यह हो गया चोहता point पर आए यह पांचते point पर less variation is observed कहां पर in a secure reproduction and more variation is observed in a secure reproduction secure reproduction में more variation ज्यादा variation ज्यादा तगयूरात आपको देखने को मिलते हैं ठीक है और a secure reproduction के अंदर आपको less variation so the question arises कि आपके सवाल एक उठता यह है कि पर variation आखिर क्या चीज़ है तो इसको समझने के लिए आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि variation यानिके differentness यानिके तबदीलियां यानिके change यानिके variations जो है वो ज्यादा देखने को मिलते हैं तबदीलियां जो है आपको ज्यादा देखने के लिए मिलती हैं इसको छोटे से example से आप याद रखिए एक जानदार है क्या है यह जानदार है यह सिंगल पैरेंट है अब होता यह है कि जब आप असे जानदार त्याब होना उसी को कहा जाएगा असे जानदारं ट्यार थो फ़र्श कीजए कि यह जानदार है और एक कोई त्यार यह जानदारे का एक लिए ओर जैंडारार है। तरक फ़रेंपट है क्या है यह सिंगल पैरेंट है एक तुकड़ा जो है वो अलग हो गया और ये तुकड़े से दूसरा जानदा जो है वो तयार हो रहा है अब ये धीरे धीरे तुकड़ा अलग हुआ और धीरे धीरे नया जानदा जो है वो तयार हो गया देखिए ये भी ब्लू वाला है ये भी ब्लू वाला है तो इसमें आपको देखने को नहीं मिलेंगे but when you are talking about the security production security production में क्या बता रहा है more affiliation, ज्यादा तक्यूराज, ज्यादा तबदीलियां आपको जो है वो देखने को यहाँ पे मिलती है ठीक है अब यहाँ पे security production में start में हमने देखे कि दो parents यहाँ पे मुझूद है ठीक है, अब चलिए हम देखने समझ लोगी एक parent है यह एक जानदार है और यह दूसरा parent है male, female ठीक है यह दो अलग रहा है अब इनके combination से नया जानदा जो है वो तियार हो रहा है ठीक है तो आप ऐसे भी हो सकता है कि for example देखिए हो यह रहा है कि यह दोनों का combination हुआ और तीसरा जानदा यहां पर तयार हो गया, ठीक है, देखिए male blue है, female black ठीक है, और इन से जो तयार हो गया वो दोनों का combination है इसके अंदर blue भी है, black भी है, ठीक है तो इसका मतलब यह हुआ कि यह दोनों भी character यह दोनों के character, male और female mother और father के characters इसके अंदर आगये और यह अब इनके जैसा दिख रहा कहा it is not exactly same as their parents are but it has the characters of both of them यह दोनों के भी khutusयाथ इसके अंदर मौजिद है that is variation यह है तबदीली, यह है change यह है तवजरात जो आपको security production के अंदर देखने को मिलेगी मगर a security production के अंदर आपको देखने को नहीं मिलेगी that was the point, यह point था अब आजाएए next point पे next point क्या है next point है not useful we are talking about the a security production, not useful for natural selection in evolution इसमें 2-3 भरी-भरी words इसमें इस्तिमाल कर ली गए है natural selection भी है और evolution भी है तो इसके meaning क्या है वह हम पहले समझ ले our security production के बात कर रहे है और our security production के अंदर यहाँ पे छटे point में बताया गया है point number six that not useful for natural selection in evolution evolution आपके समझना जरूरी यह point समझने के लिए evolution के माले होते है पिर्तिखाह यानिके slow और steady दीरे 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 changes आना और वो changes एक नसल से दूसरे नसल में मुंतखल होते रहना ताके कुछ generations के पार जो है वो एक नही generation वजूद में आ जाए evolution उसी को कहा जाएगा इर्तिखाह या evolution according to Darwin's theory Darwin के नदरिये से human beings जो है इनसान जो है वो बंदरों के अंदर evolution हो साइंसी अतिबार से साइंसी बता रहा है ठीके बहुत सारे religious लोग बिलीव नहीं करते हैं स्थेरी को बड़ साइंसी बता रहा है कि बंदरों के अंदर evolution हुआ और दीरे दीरे कई हजार करोर साल बाद उन्सान वजुद में है तो अब हुआ के असल में evolution के अंदर कि बंदरों में दीरे दीरे तबदीली आने गी दीरे दीरे तबदीली आने चेंज़े जो है वो आगे के generation में कैनी फॉर्वर्वल हो रहा है और कई generation बाद जब इनसान परट के देखता है कि हम कहां से आये हमारे वजूद क्या है तो उसको last में बंदर नदर आते हैं बंदरों में evolution हुआ और आगे के जो है वो इनसान वजूद में आगे तो यह evolution का concept a security production में है ठीक है तो इसलिए छटा point क्या बता है not useful ठीक है कारगर नहीं है for natural selection in evolution अब क्यों नहीं इसको समझ लो क्योंकि यह for example a security reproduction करने वाला एक जानदार है इससे अगर cell अलग हो रहा और दूसरा जानदार त्यार हो रहा है तो variation की बात ही नहीं आ रही है change या difference की बात नहीं आ रही है तो सालो साल generation after generation इसमें कोई भी changes नहीं आएंगी कोई भी तब्दीली नहीं आएगी यह जानदार से ऐसा ही जानदार फिर वैसा ही जानदार से फिर वैसा ही जानदार तो इसमें कोई evolution या इर्तिखा का कोई यहां पे पॉइंट जो है वो नहीं आता है तो यह useful नहीं है evolution के लिए ठीक है अब जब आप बात करते है sexual reproduction की very useful for natural selection in evolution खुदरती इंतिखाब में natural selection के अंदर जो है evolution एक बहुत एहम रूल अदा करता है और जो sexual reproduction उसको बहुत ज्यादा support करता है ठीक है जैसे अभी थोड़े पहले हमने example देखा blue और black का तो उसमें changes आगे फिर उनका generation आगे पड़ेगा फिर उनका generation आगे पड़ेगा उसमें भी variation देखने को मिलेगी तो दीरे दीरे हजारों साल बाद एक नई species वजूद में आ सकती है evolution हो सकता है और यह sexual reproduction जो है उसको support करता है evolution के लिए ठीक है that is the sixth point अब आई यह last point पे कुछ example देख लें कि a secure reproduction आकर होता कहां पे कैसे होता है और sexual reproduction कैसे होता है कहां पे होता है किस पी होता है तो a secure reproduction occurs by budding, fission, fragmentation etc तो यहां पे कुछ examples दिए गए जिसके जरिये से a secure reproduction जो है वो carry forward होता है इन सारे चीज़ों को हमें detail में देखना है आगे चलके occurs by budding, fission, fragmentation यह सारी vegetative propagations वगरा यह सारी जो चीज़े हैं यह धीरे धीरे जो है वो a secure reproduction में होती है और एक जानदार से दूसरा जानदार वजूद में आ जाता है अब जब आप बात करते हैं security production की occurs by pollination and fertilization to security production plant के बारे में जब हम देखते हैं to plant के अंदर security production pollination से होता है पहले pollination होगा उसके बाद fertilization होगा pollination यानिके अमलेजेरगी the process of transfer of alther to stigma is called as pollination यानिके जीरेदान में से जीरों का निकल कर कलगी तक पहुंचने का अमलेजेरगी कहलाता है तिके उसके बाद fertilization होता है जिसे बारह अवरी कहते हैं यानिके मेल और फीमेल जामेट आफस में combine हो जाते हैं फिर आगे का प्रोसेस जो है वह जाएगोट अब्रियो और सीड फूर्ट वगरा बनने का प्रोसेस चारओ होता है तो यह चीज़ कहां पे हो रही है तो यह दो चीज़ें हम लोगों ने यहां पे देखी हैं उनके examples के तौर पे वह बर्डिंग के तो यहां पे आप बात करते हैं तो सेज़ेटीर प्रोडाक्षेन के पहले प्रेटिलाइशन होगा तो यह साथ पॉइंट्स यह हम लोगों ले देखे हैं डिफ्रेशियेटिंग पॉइंट सेज़ेटीर प्रोडट्शन के और तो यह वो गए basic introduction और difference between security production and security production ठीक है तो जो मैं simple, आसान, clear इसको यही का यही याद करना है ठीक है मैं आपको याद करा के यहां पर छोड़ोगा बहुत simple है बहुत आसान है ठीक है अब यह जो मैं आपको लिखा के दे रहा हूँ यहां पर यह जबरदस्त नोर्ट है यह आप नोर्ट जो है आपने अपके नोर्ट बुक के अंदर कॉपी कर लेने है ठीक है मैं थोड़ा सा भी हटूँगा और दो चार सेकंड के लिए आप इसकी एक snapshot ले लिए या पॉस करके जो है वह इसको लिख लिए और जैसे जैसे हमारे वीडियो दो भी आगे आते जाएगे वैसे आपके नोर्ट भी जो है वह तैयार होते जाएगे तो यह नोर्ट जो है वह आप अभी कॉपी करेंगे तो यह हो गया आपका डिफरेंस और सेब्चुल में और सेब्चुल में तो जैसे मैंने कहा कि आपको यहीं पर याद करना छोटी सी डेपिनेशन है ठीक है चलिए सब डेपिनेशन को थोड़ा दुबारा से दोरा लीजिए क्या है डेपिनेशन? तो प्रोसेस इं लीविव और्गयानिजम तो प्रोड्यूस याद गॉन और सेब्चुल में और सेब्चुल के रजाएं जो कि दो टाइप यहां पर आप्षय। है यहां पर सिंगल पैलेट इन वाल्ब यहां पर आपस्टिंग्स जो है वो मेल और फिमेल दोनों के करेक्टर सब्सक्राइब लेस्ट तगयुरात कम हैं ज्यादा तगयुरात तब दीलिया यहां पर देखने को मिलेगी इसके बाद साक्वा ओकर बडिंग फिजन और फ्रेग्मेंटेशन ओकर थूप पॉलिनेशन और पॉलिनेशन साथ चीज़ें आपने याद रखनी है चलिए अब वीडियो को हमागे बढ़ाते हैं और अब हम यहां से देखने वाले हैं अज सेक्जूर्टी प्रडॉक्शन कितने टाइप का होता है और उसके एक्सेम्पर्स क्या क्या है